आपको बताने वाला हूँ वन अफ दिग्रेटेस सिंग और फॉल टाइम जिसका गाना सुनते ही लोगों के कान क्या लोगों के गांड भी बहरे हो जाते हैं तो आज मैं धिन्चक पुजा के बारे में पांच फेक्ट बताने वाला हूँ जिस फेक्ट को सुनते ही आपके कान नाक मू कहां कहां से खुन निकलेगा आपको खुद पता नहीं चलेगा तो प्लीज वीडियो को पूरा धिन्चक पुजा का रियल नेम पूजा जैन है इस बहरीच चुरेल का जनम 28 दिसंबर 1993 को हुआ था इसी दिन के बाद से हमारे देश में नॉइस पोल्यूशन की समस्या सुरू हुई थी धिन्चक पुजा उत्राखंड में रहती है और अपने सुरीले गानों से लोगों के कान से क्या लोगों के कहा कहा से खुन निकालती है ये खुद नहीं पता है सलर जिसको बावासीर की बीमारी नहीं होगी ना उसको भी मंगा देगी क्या आपको पता है कि 2017 के बिग बॉस में धिन्चक पुजा कंटेस्टेंट रह चुकी है भाई मैं ये सोच रहा हूं कि जब ये कंटेस्टेंट थी तो जीती कैसे ने सले एक दुगाना सुना देती तो सलमान खान क्या बिग बॉस भी कोमा में चला जाता धिन्चक पुजा के यूट्यूब चैनल पे अब तक 133 मिलियन व्यू आ चुके हैं साला मतलब 133 मिलियन लोग बहरे हो गए धिन्चक पुजा के 2017 में 100 के सस्क्राइबर थे और 2020 में 1 मिलियन साला अंडूगांडू लोग के भी हो जाते हैं लेकिन धिन्चक पुजा को कोई कुछ नहीं बोलेगा धिन्चक पुजा टोनी करकर से तो अच्छा ही गाती है धिन्चक पुजा को मीडिय का टेंशन तम मिला जब स्वैग वाली टोपी दारू सेलफी मैंने ले लिया जैसी वीडियो वाइरल हुई और इसी के बाद से धिन्चक पुजा का खतानाक सफर सुर हुआ सला मैं भी सोच रहूं मैं भी एक दो गाना गालो मैं भी फेमस हो जाऊंगा तूने मेरे दिल को चुरा ली ए चोर हो गया महले में शोर एक चुमा दिया क्या तेरे को अपने होटो से एक चुमा दिया क्या अपने तरे को होटो से पूरे महले में हो गया सुर लेकिन यह तो साइडी हो गया होग फ्रेंज आपको ये मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी तो ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और ये वाली वीडियो पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो का लाइक कर दो मैं आपको मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में